अगर एक ग्राफिक डिज़ाइन 40 परसेंट कस्टमर को अट्रैक्ट करती है तो वहीं एक वीडियो 95 परसेंट पीपल्स को अट्रैक्ट कर सकती है। हे दोस्तों, welcome back to another episode of Manu Dhakad online classes. और आज हम जिसकी बात करेंगे वो होगी career of video editing. Personally इसमें मुझे काफ़ी बेनिफिट मिला है क्योंकि मुझे video editing और वीडियोस के रिगार्डिंग काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स मिले जिसमें से मैंने एडवर्टाइजमेंट किया है, उसके साथ साथ कई वीडियो का एडिटिंग किया है और उनके थ्रू मुझे अच्छी खासी पेमेंट मिली है। ठीक है, तो हम आज इसी की बात करेंगे। जब से सोशल मीडिया का क्रेज़ बढ़ा है इंडिया में, वब से वीडियोस बनाने वाले लोगों की तादाद अलग अलग प्लेटफॉर्म में बढ़ गई है। वो अपनी वीडियो बनाते हैं और उनको अलग अलग प्लेटफॉर्म में डालते हैं, बट इस चीज़ को वो अपना करियर भी बना सकते हैं अगर वो अच्छी video editing करते हैं या अच्छे वीडियोस बनाते हैं। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सिंपल सी बात है कि अगर आप वीडियो बनाते हैं या video editing करते हैं तो अगर आप थोड़ी सी प्रोफेशनल तरीके से करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे क्लाइंट्स मिलेंगे और वो आपको काफ़ी अच्छा पैसा देंगे, क्योंकि इस फील्ड में काफ़ी अच्छा पैसा होता है। अगर हम एंड्रॉयड फ़ोन की बात करें तो एंड्रॉयड फ़ोन में एकमात्र ही सॉफ्टवेयर मुझे अच्छा लगता है, वो है काइन मास्टर। आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये एंड्रॉयड फ़ोन के लिए सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है। इसमें वो सारी चीज़ें अवेलेबल है जो एक video editing सॉफ्टवेयर में होनी चाहिए। उसके साथ साथ ही अगर आप पीसी का यूज़ करते हैं, देखो सीधी सी बात है, मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि लैपटॉप्स या फिर नोटबुक ये video editing के लिए नहीं होते हैं, ये सिर्फ आपकी पीपीटी प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए होते हैं। तो आप ट्राई कीजिए कि आप लैपटॉप का यूज़ ना करें video editing के लिए, बिकॉज़ एक पीसी ही सबसे बेस्ट चीज़ होती है video editing के लिए। ओके, पीसीस वगैरह के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे video editing सॉफ्टवेयर होते हैं, लेकिन अगर मैं आपको रिकमेंड करूँ तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा एडोब प्रीमियर, बिकॉज़ ये सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर होता है। ये एक इजी सॉफ्टवेयर है और ये एक प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर भी है, बिकॉज़ इसका कहीं गानों में भी यूज़ होता है और काफ़ी सारे लोग इसी का यूज़ करते हैं। तो हमारे जो आने वाले लेक्चर होंगे वो सारे के सारे एडोब प्रीमियर पे होंगे और इसको सीखते सीखते आप इससे अर्निंग कैसे कर पाओगे ये सारी चीज़ें भी मैं आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और comment कीजिएगा।